इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी एडिजा टेबलेट एक दवा है जो आपके पेट में उत्पादित acid की मात्रा को कम करती है इसका इस्तेमाल पेट और आंध के acid से संबंधित रोगों जैसे acid reflux, पैप्टिक अलसर डिजीज और बहुत अधिक acid बनने से जुड़े पेट के कुछ अन्य रोगों के इलाज के लिए किया जाता है एडिजा टेबलेट का इस्तेमाल पेट के अलसर और acidity को रोखने के लिए भी किया जाता है जो की लंबे समय तक दड़ निवारक दवाओं के उ response पर निर्भर करेगी अगर आपके लक्षन जल्दी से ठीक हो जाते हैं तब भी आपको निर्धारित अवधी तक इसका सेवन जारी रखना चाहिए आप समय समय पर काम मातरा में भोजन करके इलाज की कुशलता बढ़ा सकते हैं और जैसे चाए और कॉफी जैसे कैफीन या दस्ट शामिल हैं ये लक्षन आमतोर पर हलके होते हैं लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या नहीं जाते तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें लंबे समय तक इस दवा के इस्तिमाल से साइड इफेक्ट का जोखिम बढ़ सकता है उदाहरन के लिए एक के फ्रेक्चर का जोखिम बढ़ा सकता है विशेश रूप से हाई डोस के साथ घडियों की क्षती औस्टियो परोसिस को रोकने के तरीकों जैसे केल्शियम और विटमिन डी सप्लीमेंट लेने के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें इस दवा को लेने से पहले अगर आ आपको अपने डॉक्टर को बताने की जरूरत है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को ला आपको अगरिए वाद